चुड़ाउन वाले पालना ना कीती इसलई उसने उनना दे दुश्मना द्वारा उनना नू हरा के सजा दिती एना दुश्मना ने इस्राइलियां कोणों सब कोज खो लिया उनना दे कारबार तबा कीते अते बौत आनू मार दिता कई साल परमेशर दी अना गया कारी करन अते दुश्मना द्वारा दबाय जान तों बाद इस्राइलिया ने तौबा कीती अते परमेशर नू कहा के उना नू छडावे तद परमेशर ने छडाउन वाले दिते जिनना ने उना नू दुश्मना तों छडाया अते देस वेच शांती लेंदी पर लोग परमेशर बारे पोल लगए अते फिर बुत्तां दी पूजा करन लगए इसलई परमेशर ने नेडे रेंदे दुश्मना दे समू मिद्यानियानू आगय दिती के उनानू हराए मिद्यानी लगातार सत साल इस्राइलियान दी सारी फसल लेके जानदे रहे इस्राइली बहुत डर गए सी के ओ गुफावा विच छुप जान दे सन किते मिद्यानी उनानू लब बना लैन आखिरकार उनाने परमेशर वाल दुखाई दिती के उनानू बचावे एक दिन एक व्यक्ती जिस्दा नाम गिद्यान सी ओ छुप के कनक छट रहा सी के किते मिद्यानी खो के ना लै जान परमेशर दा दूद गिदोन कुल आया अते किहा हे तकडे सूरबीर परमेशर तेरे नाल है जा अते मिद्यानिया दे हत्थों इस्राइलियानू छुडा गिदोन दे पिता ने एक मूर्ती लई वेदी बनाई होई सी परमेशर ने कहा के इस वेदी नू टादे पर गिदोन लोकां तों डरदा सी इसलई उसने रात तक इंतजार कीता तद उसने वेदी नू टादेता अते टुकडे टुकडे कर देता पर जित्थे उस मूर्ती दी वेदी हुंदी सी, उस दे लागे उसने यहोवा लई एक नवी वेदी बणाई अते परमेशर लई बली दिती। अगली सवेर लोकका ने देख्या कि किसे ने वेदी चूर-चूर अते तबाह कर दिती है तां ओ बहुत गुसे होए। ओ गिदोवाण दे कर उसनू मारन लई गए, पर गिदोवाण दे पिता ने कहा क्यों तुसी आपने देवते दी मदद करन दी कोशिश कर रहे हो। जे ओ परमेशर है तां उसनों अपना बचाओ खोद करन देओ क्योंके उसने इस तरह कहा इसलई लोका ने गिदोओन नू ना मारया मिद्यानी दुबारा फिर इस्राइलियां कोड़ों लुटन नू आए ओ एनने जादा सन के उना दी गिंती भी नहीं हो सकदी सी गिदोओन ने उना ना लड़न लई इस्राइलियां नू इकठा कीता गिदोओन ने परमेशर कोड़ों दो चन मंगे के ओ यकीन कर सके के इस्राइल नू बचाओन लई परमेशर उसनू इस्तेमाल करेगा पहले चिन लई गिदोन ने तर्ती उते कपड़ा विछाया अते परमेशर नू कहा होन दे स्वेर दी त्रेल सिर्फ कपड़े ते ही पवे अते तर्ती ते ना पवे परमेशर ने ओधा ही कीता अगली रात उसने कहा के तर्ती पिजे पर कपड़ा सुक्का रहे परमेशर ने फ 30,000 इस्राइली सिपाही गिदोन कुल आए पर पर्मेशर ने उसनों केहा कि ए बहुत जयादा हन ऐसल्य गिदोन ने 22,000 ने करेपैज दिता जो लड़ंतों डूर्दे सन पर्मेशर ने गिदोन ने किहा अजेवी बहुत जयादा हन इसले गिदोन ने सिवाय तिन सो सिपाहियां दे बाकी सारेयां नू वापस कारपेज दिता उस रात परमेशर ने गिदोन नू केहा मिद्यानिया दे डेरे विच जा अते जदों तु उन्ना नू गल्ला करदे सुने तु नहीं डरेंगा इसले उस रात गिदोन उन्ना दे डेरे विच गया अते सुनेया के एक मिद्यानी सिपाही जो उसने अपने सुपने विच वेख्या सी अपने मित्तर नू दस रहा सी उस दे मित्तर ने केहा इस दा मतलब है के गिदोन दी सैना मिद्यानी सैना नू हरा देवेगी जदों गिदोन ने सुनया, तां उसने प्रमेशर दी अराधना कीती, तद गिदोन सिपाहियां कोल वापस आया, अते हर एक नू एक एक तुरी, कच्चा कड़ा, अते मशाल देती, जित्थे मिध्यानी सौ रहे सन, उन्ना ने उन्ना दी चौनी नू केरा पालया, गिदोन दे तेनसो सिपाहियां कोल कड़यां विच मशाला सान, तांके मिध्यानी उन्ना दियां मशाला दी रोशनी नू ना देख लैन, तद गिदोन दे सिपाहियां ने एक को समेते आपने कड़े तोड़े, अते अचानक मशाला दी रोशनी दिसी, उन्ना ने तुरियां वजाईयां अते जैकारा गजाया यहोवा अते गिदोन दी तलवार परमेशर ने मिद्यानिया नू उलजन वेच पा दिता अते ओ एक दूसरे उते हमला करन लगे अते मारन लगे छेती नल बाकी दे इस्राइलिया नू वी करों बुलाया के आके मिद्यानिया दा पिच्छा करन वेच मदद करन उनना विच्चों बहुत सारे मारे गए अते बाकीया दा इस्राइलिया दे देश दिया हदांतों बाहर तक पिच्छा कीता उस दिन एक लख वी हजार मिद्यानि मारे गए पर मेशर ने इसरायल नू बचाया लोका ने गिदोन नू अपना राजा बनावना चाहया गिदोन ने उन्हानू इस तरह करंदी आग्या ना दिती पर उसने उन्हा कोडों कोज सोने दिया मुंदिया मंगिया जेडियां उन्हा सार्याने मिद्यानिया कोडो लईया सन। लोकाने गिदोननु वड़ी मातरा विच सोना दिता। तद गिदोनने अपने पैनन लई महाजाजक वरगे खास बस्तर बनाउन लई ओ सोना वरतिया। पर लोकाने इना दी पूजा करने शुरू कीती जिमें ओ एक मूर्ती होवे। इसलएँ परमेशर ने फیर इस्राइलियानु सजा दिती क्योंके उन्हाने मूर्ती पूजा कीती। परमेशर ने उन्हादे दुश्मना लू आगया दिती के उन्हानु हरौन। आखरकार उन्हा ने फिर परमेशर तों सहायता मंगी अते परमेशर ने एक होर छुटकारा देन वाला पेज जया। ए नमूना कई वार दोहराया गया। इस्राइली पाप कर दे, परमेशर उन्हा नू सजा दिन दा, ओ तौबा कर दे, आते परमेशर उन्हा नू छुटाउन ले छुटाउन वाला पेज दा। कई सालां तों परमेशर ने बहुत सारे छुटाउन वाले पेज जे, जो इस्राइलियानू उन्हा दे दुश्मनातों चुड़ाण आखिरकार लोका ने परमेशर कोड़ों एक राजे दी मंग कीती जो उन्ना दी लडाई वेच अगवाई करे ओ एक लंबा अथे तकड़ा राजा चौणदे सन जो उन्ना दी लडाई वेच अगवाई कर सके परमेशर ने ए बेंती पसंद नहीं कीती पर फिर भी उसने उन्ना दी मंग अनुसार एक राजा दिता